एक दिन हम जा रहे थे और अचानक हम पर हमला हुआ। मेरे पैर पर वार किया गया और फिर उन लोगों के लीडर ने मुझे घसीटा और मुक्कों से बुरी तरह पीटा।
पिछले चार महीनों में ऐसे कई मामले सामने आए हैं जिनमें कोरोना वायरस को फैलने से बचाने के काम में जुटी आशा वर्कर्स और उनके परिवार वालों पर हमले हुए हैं। रोहिणी आहिरे ऐसी ही एक आशा वर्कर है।
आमच्या गावातील पुढारी आणि त्यांचे
हमारे गांव का मुखिया और उसके परिवार के कुछ सदस्यों समेत कुल दस लोग किसी के अंतिम संस्कार के लिए नासिक गए थे। उनमें से छह लोग जब वापस आए तो हमने उनसे कहा कि वो खुद को अपने घर में क्वारंटीन कर लें और अगले चौदह दिनों तक घर से बाहर ना आए। पर उनमें से चार से पांच लोग काफी दबदबे वाले परिवार से ताल्लुक रखते हैं और वो इस बात पर गुस्सा हो गए कि उनका नाम हमने अपने सीनियर्स को क्यों भेज दिया। इसके बाद जब मैं अपने पति के साथ मालेगांव जा रही थी तो उन लोगों ने लाठियों से हम पर हमला कर दिया।
मनात होता त्यांचा, त्यांनी त्या येऊन आमच्यावर लगेच लाठीचार्ज केला।
रोहिणी कहती है कि ऐसे हमलों से गांव में काम कर रही आशा वर्कर्स काफी डरी हुई है। देश में काम कर रही कुल 10 लाख आशा वर्कर्स में से 6 लाख आशा वर्कर्स ने 6 और 7 अगस्त को धरना दिया। उन्हें पिछले चार महीने से तनख्वाह नहीं मिली थी। पर दूसरी तरफ पीपीई किट्स और दूसरे सुरक्षात्मक चीजों की कमी और उन लोगों का डर जिन्हें कोरोना वायरस से बचने को कहती है, इन सब के बीच वो कोरोना के खिलाफ मोर्चा संभाले हुए हैं। केंद्र सरकार ने अप्रैल के महीने में एक अध्यादेश लाई जिसके मुताबिक कोरोना के इस दौर में स्वास्थ्यकर्मी और आशा वर्कर पर जो भी हमला करेगा उन्हें सात साल की सजा दी जाएगी। पर आशा वर्कर्स का कहना है कि उन पर हो रहे हमले को रोकने के लिए सरकार ने कोई कदम नहीं उठाए हैं और इस सब के बीच आशा वर्कर्स लोगों की जान बचाने में जुटी हुई है।